हेलो एवरीवन, हम देख रहे हैं REET एग्जाम के लिए प्रश्नोत्तर। आज मैं आपके सामने राजस्थान भूगोल का जो टॉपिक लेकर आया हूं वो है राजस्थान में खनिज। मित्रों, खनिज से संबंधित टॉप 76 क्वेश्चन लेकर आया हूं। ये सारे क्वेश्चन आपके रीट लेवल प्रथम, रीट लेवल सेकंड दोनों के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इसके अलावा यह rpsc 2nd grade के प्रथम पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसमें आपके सिलेबस अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन शामिल कर लिए गए हैं। इसके अलावा यह टॉपिक राजस्थान के विभिन्न एग्जाम जैसे सीईटी, हाई कोर्ट, एलडीसी, वनरक्षक, वनपाल, वनपाल इत्यादि परीक्षाओं के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप सभी वीडियो को पूरा देखें, वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहे, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी तथा आरबीसी के पैटर्न के आधार पर ही तैयार किए गए हैं। नमस्कार, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं Kalam Civil Service YouTube channel में। सारे दोस्त वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और जो नए मित्र जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, इससे जो पहले क्लास हुई थी उसमें मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित क्वेश्चन था वो। निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिनियम ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक व्यापारिक विशेषाधिकार प्रदान किए? दोस्तों, जो ईआईसी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उसको भारत में व्यापार करने के लिए परमिशन दी थी, तो वो कौन सा एक्ट था दोस्तों? वो चार्टर्ड एक्ट 1793 हो जाता है दोस्तों। कौन सा एक्ट हो जाएगा? 1793। ये क्या करने के लिए दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी को? व्यापार करने के लिए दिया था दोस्तों भारत के अंदर। तो अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सीसा व जस्ता का सर्वाधिक उत्पादन क्रमशः होता दोस्तों। इसमें से बताना है राजस्थान के अंदर कौन से जो दो जिले हैं जहां पर सर्वाधिक उत्पादन होता है सीसा व जस्ता का। तो सर्वाधिक सीसा व जस्ता का कहाँ उत्पादन होता है दोस्तों? राजसमंद व भीलवाड़ा में। आंसर इसका सही हो जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, चंदेरिया सीसा जस्ता स्मेल्टर कब कमीशन किया गया था? तो चंदेरिया सीसा जस्ता स्मेल्टर कब सम्मिलित किया गया था दोस्तों? तो ये किया था वर्ष 1991 में दोस्तों। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वर्ष 1991 में ये कमीशन किया गया था चंदेरिया वाला। सीसा की बंजारी माइंस किस जिले में स्थित है दोस्तों? तो ये माइंस पूछी गई है, सीसा की संबंधित माइंस है ये, तो ये कहाँ पे है? ये सवाई माधोपुर में दोस्तों। कहाँ पर है ये? सवाई माधोपुर के अंदर है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, बन जाता आपके। विश्व में सीसा के भंडारों की दृष्टि से भंडारों की दृष्टि से भारत का स्थान कौन सा है दोस्तों? तो भारत का स्थान पूछा गया इसमें से, तो भारत का जो स्थान हो जाएगा सीसे के भंडारण की स्थिति के अंदर, तो सातवां स्थान हो जाएगा। कौन सा स्थान हो जाएगा हमारा भारत का? सातवां स्थान हो जाता है भंडारण की दृष्टि से दोस्तों। याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, आप क्लास के अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, विश्व में सीसा व जस्ता के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है दोस्तों? सीसा व जस्ता के उत्पादन में पूछा गया है, प्रथम स्थान पर पूछा गया, तो प्रथम स्थान पे जो हमारा विश्व का पूछा गया है तो विश्व के अंदर जो हम जो देश हो जाएगा वो हो जाएगा चीन हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? चीन हो जाएगा सबसे उत्पादन की दृष्टि के अंदर दोस्तों, लगा लीजिएगा। और भंडारण की दृष्टि से ऑस्ट्रेलिया सबसे ज्यादा हो जाता है। उत्पादन की दृष्टि से पूछा गया यहाँ पे क्वेश्चन में, तो इसका आंसर हो जाएगा चीन हो जाएगा दोस्तों। पहला आंसर इसका सही हो जाता है। वर्ष 2013-14 में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने खालिस्तान में एक भूमिगत खान खोली थी दोस्तों। भूमिगत खान पूछा गया, वो भूमिगत खान खोली कहाँ थी 2013-14 के अंदर? वो कायड़ अजमेर में खोली थी दोस्तों। कहाँ खोली गई थी? कायड़ अजमेर। ये जो तीसरा ऑप्शन है हमारा सही हो जाता है। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने क्या खोली गई थी? एक भूमिगत खान खोली, कायड़ अजमेर के अंदर खोली गई। कब खोली गई? 2013-14 के अंदर दोस्तों। भारत में सीसा जस्ता के सर्वाधिक भंडार पाए जाते हैं। यदि भारत में पूछे पूछा जाए आपसे सर्वाधिक भंडार सीसा जस्ता के कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों, तो सर्वाधिक भंडार कहाँ पाए जाएंगे सीसा जस्ता के? तो सर्वाधिक भंडार पाए जाएंगे राजस्थान में पाए जाएंगे। कहाँ पाए जाएंगे सर्वाधिक भंडार सीसा जस्ता के? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये लगा लीजिएगा। सर्वाधिक भंडार सीसा जस्ता कहाँ पाए जाएंगे? राजस्थान में। यदि सेकंड स्थान में पूछा जाए राजस्थान के अलावा, राजस्थान में पहले स्थान पे, सेकंड स्थान पे कौन हो जाएगा? तो सेकंड स्थान पे हो जाएगा हमारा आंध्र प्रदेश, और तीसरे स्थान पे कौन हो जाएगा? मध्य प्रदेश हो जाएगा सीसा और जस्ता के सर्वाधिक भंडार के लिए। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, सिंदेसर खुर्द खान कहाँ स्थित है दोस्तों? ये सिंदेसर जो खुर्द खान है ये पूछा गया कहाँ स्थित है दोस्तों, तो ये स्थित हो जाएगी रेल मगरा राजसमंद की स्थित है दोस्तों। कहाँ पे ये? राजसमंद के अंदर है, रेल मगरा नामक स्थान पे। कौन सी खान पूछी गई है? सिंदेसर खुर्द खान दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से असत्य, सॉरी निम्न में से सत्य बताना है दोस्तों, इसमें से सत्य कौन कौन से हैं? तो दोस्तों पढ़िएगा पहला ऑप्शन, चंदेरिया सीसा जस्ता स्मेल्टर चित्तौड़गढ़ के अंदर है दोस्तों, ये सही है। दरीबा स्मेल्टर जो है वो राजसमंद में, राजसमंद में है, ये भी सही है हमारा। देबारी जो स्मेल्टर है वो उदयपुर के अंदर है, ये भी सही है। तो ये जो डी नंबर ऑप्शन है ना, उपरोक्त सभी, ये सारे सत्य बता रहा है, तो ये ऑप्शन हम क्या कर देंगे, सही कर देंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, जावर खान किसके शासनकाल में खोजी गई थी दोस्तों? जावर खान पूछी गई है आपसे किस शासनकाल में ये खोजी जाती है दोस्तों, तो महाराणा लाखा के काल में ये जावर खान खोजी जाती है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके इतिहास की दृष्टि से दोस्तों। राजस्थान में मेन मैग्नेटाइट किस्म के लोहे के भंडारों की दृष्टि से राजस्थान का स्थान कौन सा दोस्तों? तो राजस्थान का स्थान पूछा गया अब की बार, किसमें पूछा गया? मैग्नेटाइट किस्म के लोहे के भंडारण स्थिति में पूछा गया आपसे। तो पहला जो स्थान है, पहले उसकी बात कर लेते हैं। पहला स्थान हो जाएगा हमारा किसका? कर्नाटक का हो जाएगा दोस्तों। किसका हो जाएगा आपका? कर्नाटक का पहला स्थान हो जाता है। और सेकंड स्थान हो जाएगा आंध्र प्रदेश। कौन हो जाएगा दोस्तों? एपी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश हो जाता है हमारा। सेकंड स्थान कौन सा हो जाएगा? आंध्र प्रदेश। और जो हमारा राजस्थान का स्थान है वो दोस्तों कौन सा हो जाएगा? तृतीय स्थान। जो इस क्वेश्चन में पूछा गया है राजस्थान का स्थान पूछा गया, तो राजस्थान का स्थान हो जाएगा हमारा थर्ड नंबर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, सीसा जस्ता के खानों के संबंध में निम्न में से असंगत बताना है दोस्तों। तो असंगत पूछा गया अभी आपसे, तो असंगत कौन सा हो जाएगा मित्रों? असंगत सिंदेसर खुर्द खान राजसमंद, राजसमंद के अंदर है दोस्तों, ये सही है। कायड़ खान भीलवाड़ा दोस्तों ये गलत है हमारा, ये अजमेर में दोस्तों। कहाँ पे? ये अजमेर में आपके ये हो जाएगा दोस्तों, ये लगा लीजिएगा ये थोड़ा सा है ना। असंगत पूछा गया था हमने, तो हमने असंगत छांट लिया। कायड़ खान कहाँ पे? अजमेर में दोस्तों। तो बी नंबर आंसर हमारा क्या हो जाता है? सही हो जाता है। तिरंगा क्षेत्र किस जिले में है दोस्तों? तिरंगा क्षेत्र पूछा गया आपसे, तो तिरंगा जो क्षेत्र है ना दोस्तों, ये पहली बात तो मैं बता देता हूँ ये किससे संबंधित है? ये लोहा उत्पादक से संबंधित है दोस्तों। लोहा उत्पादक क्षेत्र है ये तिरंगा, उससे ये संबंधित है। और ये है कहाँ पर दोस्तों? ये है आपके कहाँ पर? ये हो जाएगा आपका बूंदी के अंदर दोस्तों, सॉरी भीलवाड़ा में हो जाएगा दोस्तों। कहाँ हो जाएगा ये आपका? भीलवाड़ा में हो जाता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन, कोरमा क्षेत्र बूंदी में किस खनिज के भंडार पाए जाते हैं दोस्तों? कोरमा जो क्षेत्र है वो बूंदी के अंदर स्थित है, वो इसमें पूछा गया कौन से खनिज के लिए भंडारण के लिए जाना जाता है, तो वो कौन सा कैसे जाना जाता है? वो जाना जाता है लोहे के लिए जाना जाता है। कौन सा क्षेत्र है? कोरमा क्षेत्र दोस्तों, वो बूंदी के अंदर स्थित है, वो लोहे के उत्पादन के लिए, ये भंडारण के लिए जाना जाता है। पंद्रहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, राज्य में मैग्नेटाइट किस्म का लोहा कहाँ पाया जाता है दोस्तों? तो राज्य में पूछा गया कौन सा किस्म का पूछा गया? मैग्नेटाइट का दोस्तों। तो मैग्नेटाइट का लोहा पूछा गया कहाँ पाया जाता है, तो आपके लगा ले लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन का आंसर भीलवाड़ा व सीकर में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है दोस्तों? भीलवाड़ा व सीकर में पाया जाता है। कौन सी किस्म का? मैग्नेटाइट का दोस्तों। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, अपने राजस्थान में पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो भीलवाड़ा सीकर में ये मैग्नेटाइट लोहा पाया जाता है। राज्य में लोहे अयस्क उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं दोस्तों? इसमें पूछा गया प्रमुख क्षेत्र के बारे में, तो हमारा जो प्रमुख क्षेत्र हो जाएगा कौन कौन सा हो जाएगा देख लो। मोरिला, मोरिजा बानोला ये है हमारा राजस्थान के अंदर है लोहे अयस्क से संबंधित। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगा लो पहला तो, लोहे अयस्क से क्वेश्चन हर एग्जाम में दोस्तों आता ही आता है। तो मोरिजा बानोला लगा लो, नीमला रायसेला लगा लो और डाबला लगा लो दोस्तों। ये पहला ऑप्शन जो हमारा ना ये राइट हो जाएगा आपका। हम्म अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, लोहे अयस्क के लिए प्रसिद्ध मोरिजा बानोलो क्षेत्र किस जिले में है दोस्तों? अब पूछा गया ये जो मोरिजा बानोलो जो क्षेत्र है ये लोह अयस्क के लिए, इसमें जिला पूछा गया है, ये कौन से जिले में हो जाएगा हमारा दोस्तों? इसके लिए जो जिला हो जाएगा हमारा कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा जयपुर हो जाएगा दोस्तों। तो मोरिजा जो बानोला है इसका जो संबंध हो जाएगा हमारा किससे हो जाएगा, जयपुर से हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे दोस्तों, तो वीडियो पूरा देख लें आप और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें मित्रों। वह खनिज कौन सा है जिसका खनन व विपणन कार्य राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड द्वारा नहीं किया जाता दोस्तों? इसमें से पूछा गया नहीं किया जाता है, तो नहीं किसका नहीं किया जाता, तो रॉक फॉस्फेट का किया जाता है, लोहे का दोस्तों, लोहे का नहीं किया जाता। तो बी नंबर ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाता है। इसमें पूछा गया नहीं किया जाता और लाइमस्टोन का किया जाता है और जिप्सम का भी किया जाता है, तो लोहा इसका राइट आंसर हो जाता है हमारा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, राज्य में लोहा मुख्यतः किन किन जिलों में पाया जाता है दोस्तों? लोहा पूछा गया राज्य में कहाँ कहाँ पे पाया जाता है लोहा, तो लोहा कहाँ पाया जाएगा? हमने बात करी है लोहे क्षेत्र की बात कर ली, तो सबसे पहले हम जयपुर को रडार में लेंगे दोस्तों। जयपुर हो जाएगा, दौसा हो जाएगा, सीकर हो जाएगा, तो हमारा पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाता है। लोहे अयस्क किससे प्राप्त होता है दोस्तों? अब पूछा गया जो लोहे अयस्क होता है, लोहे अयस्क होता है जिससे लोहा प्राप्त होता है हमें, तो पूछा गया कौन सी सेलों से प्राप्त होता है, अवसादी सेलों से, केंद्रीय चट्टानों से, आग्नेय चट्टानों से या रेतीले मैदानों से दोस्तों। तो लोहे अयस्क जो प्राप्त होते हैं ना, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। लोहे अयस्क होते हैं किससे, अवसादी चट्टानों से प्राप्त होते हैं दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। राज्य में मुख्यतः किस किस्म का लोहा प्राप्त होता है दोस्तों? राज्य में पूछा गया है कि सबसे <clears throat> जो राज्य में प्राप्त होने वाला जो लोहा है वो कौन सी किस्म का लोहा प्राप्त होता है दोस्तों? तो राज्य में कौन सी किस्म का लोहा प्राप्त होता है, वो होता है हमें कौन सी, हेमेटाइट प्रकार का दोस्तों। कौन से प्राप्त का होता है, हेमेटाइट का प्राप्त होता है। कौन से, राजस्थान में पूछा गया है, तो कौन सी किस्म का, हेमेटाइट का राजस्थान में लोहा प्राप्त होता है दोस्तों। राजस्थान का कौन सा नगर धातु नगरी के नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन भी दोस्तों सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए आपसे ना। तो कौन सा नगर धातु नगरी के नाम से जाना जाता है? तो हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा नागौर। नागौर को अपन क्या बोलेंगे, धातु नगरी भी बोल सकते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, तैयार इस्पात का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा उपभोक्ता दोस्तों, सबसे बड़ा उपभोक्ता कौन सा है तैयार इस्पात का? जो तैयार इस्पात का जब सबसे बड़ा उपभोक्ता है दोस्तों कौन है, उपभोक्ता कौन है, चीन हो जाएगा हमारा। कौन हो जाएगा, चीन हो जाएगा। सेकंड नंबर पे जो हो जाएगा हमारा यूएसए हो जाएगा, और थर्ड नंबर पे हम किस कौन से नंबर पे आते हैं, हम थर्ड नंबर पे आते हैं दोस्तों। तो थर्ड नंबर पे हमारा भारत हो जाएगा, सेकंड नंबर पे हो जाएगा यूएसए, और फर्स्ट नंबर पे कौन हो जाएगा, चीन हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, चीन हो जाएगा दोस्तों। भारत में दो हज़ार सत्रह में प्रति व्यक्ति इस्पात उपभोग था दोस्तों। भारत में पूछा गया है प्रति व्यक्ति पूछा गया, क्या पूछा गया आपसे? प्रति व्यक्ति इस्पात उपभोग पूछा गया आपसे। तो प्रतिभोग प्रति व्यक्ति इस्पात उपभोग पूछा गया पैंसठ पॉइंट दो किलो हो जाएगा हमारा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? पैंसठ पॉइंट दो प्रति व्यक्ति इस्पात उपभोग है। ये है किसका? ये भारत का है। यदि विश्व का पूछ ले तो क्या आंसर दोगे? तो दो सौ चौदह पॉइंट पाँच के जी देना आप उसका आंसर। क्या दोगे? दो सौ चौदह पॉइंट पाँच के जी उसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। नई राष्ट्रीय इस्पात नीति अनुमोदित की गई थी दोस्तों। नई इस्पात नीति पूछी गई कब अनुमोदित होती है दोस्तों? तो वो जो नई इस्पात नीति है वो होती है कब? वो हो जाती है तीन मई दो हज़ार सत्रह को अनुमोदित होती है नई इस्पात नीति। दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देश में लोहा अयस्क का दूसरा प्रमुख उपभोक्ता है दोस्तों। उपभोग कौन है दूसरा पूछा गया आपसे, तो दूसरा जो उपभोक्ता है वो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा हमारा? सीमेंट उद्योग हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? सीमेंट उद्योग हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। दो हज़ार अठारह में कच्चे इस्पात के उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा था दोस्तों? तो भारत का स्थान पूछा गया है, कब पूछा गया? दो हज़ार अठारह में कच्चे इस्पात के उत्पादन में भारत का स्थान पूछा गया है, विश्व के सापेक्ष पूछा गया तो सेकंड स्थान था। कौन सा स्थान था हमारा? सेकंड स्थान था दोस्तों। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को पूरा देखें दोस्तों। देश में लोहे अयस्क की सबसे बड़ी उत्पादक व निर्यातक कंपनी है दोस्तों। तो दोस्तों मैं बात कर लेता हूं देश देश में लोहे अयस्क की सबसे बड़ी उत्पादक व निर्यातक कंपनी की दोस्तों, तो नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन हो जाएगी दोस्तों। नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन हो जाएगी, जो पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। इसकी स्थापना की बात कर लेते हैं तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना होती है दोस्तों। कब होती है इसकी? उन्नीस सौ अट्ठावन में, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना होती है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लोहे अयस्क की सबसे बड़ी उत्पादक व निर्यातक कंपनी है कौन सी? एन एम डी सी दोस्तों, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन दोस्तों। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में होती है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, दो हज़ार अठारह में पिंक आयरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश था दोस्तों। तो सबसे बड़ा उत्पादक देश पूछा गया दो हज़ार अठारह के अंदर, तो दो हज़ार अठारह में सबसे बड़ा जो उत्पादक देश था दोस्तों वो था चीन। कौन सा था? चीन था। यदि सेकंड स्थान पे पूछ ले, सेकंड स्थान पे कौन था दो हज़ार अठारह में पिंक आयरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, तो सेकंड हमारा भारत था। और फर्स्ट कौन था दोस्तों? फर्स्ट था चीन, लगा लीजिएगा। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है। स्पंज आयरन का विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक देश दोस्तों, स्पंज आयरन का पूछा गया है विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है, तो उत्पादक देश जहां पे ये पैदा होता है दोस्तों, तो सबसे ज्यादा कहां पे? भारत के अंदर। सबसे उत्पादक देश कौन सा हो जाएगा हमारा? स्पंज आयरन के अंदर दोस्तों, भारत हो जाएगा, एक नंबर स्थान पे हो जाएगा।
थर्टी वन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। वर्ष 2017 और 18 में लोहे अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन हुआ था दोस्तों। तो लोहे अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ हुआ था, सर्वाधिक पूछा गया आपसे, तो सर्वाधिक उत्पादन जो होता है राजस्थान, लोहे अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन होता है उड़ीसा के अंदर दोस्तों। कहाँ होता है? उड़ीसा में सर्वाधिक उत्पादन होता है 2017 और 18 के अनुसार दोस्तों। और सेकंड स्थान पे कौन था? सेकंड स्थान पे था दोस्तों कौन? छत्तीसगढ़। और तीसरे स्थान पे कौन था दोस्तों? आपका कर्नाटक था तीसरे स्थान पे। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है। भारत में मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडारों की दृष्टि से राजस्थान का स्थान पूछा गया आपसे, तो राजस्थान का स्थान बता दीजिएगा कौन सा है दोस्तों। तो राजस्थान का जो स्थान है भारत में मैग्नेटाइट में सर्वाधिक भंडारों की दृष्टि से, तो भंडारों की दृष्टि से जो हमारा स्थान हो जाता है दोस्तों तीसरा स्थान हो जाएगा। कौन सा स्थान हो जाएगा हमारा? तीसरा स्थान हो जाएगा। तृतीय स्थान हमारा किसमें? भंडारण की दृष्टि से हो जाएगा। किसके? मैग्नेटाइट प्रकार के लोहे का दोस्तों। भारत में मुख्यतः किस किस्म का लोहा पाया जाता है दोस्तों? जो भारत में जो लोहा पाया जाता है वो कौन सी किस्म का पाया जाता है दोस्तों? तो हेमेटाइट प्रकार का भी पाया जाता है और मैग्नेटाइट प्रकार का भी भारत में पाया जाता है दोस्तों। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसमें ऑप्शन में आपको दिखाई देगा डी नंबर आंसर लगा लीजिएगा, ए व बी दोनों लगाना है इसमें, है ना। हेमेटाइट भी भारत में पाया जाता है और मैग्नेटाइट भी भारत में पाया जाता है। ये लोहे एस लोहे की किस्म है दोस्तों, ये पूर्वी भारत में ज्यादातर पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाएंगे आपके ये जो लोहे पाए जाते हैं? पूर्वी भारत के अंदर दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, भारत में मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार कहाँ मिलते हैं दोस्तों? मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार पूछे गए हैं आपसे, तो मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार जो पाए जाते हैं दोस्तों वो कहाँ पाए जाएंगे आपके? मैग्नेटाइट के भंडार पूछे जाएं तो आपको लगा देना है कौन सा? कर्नाटक लगा देना पहला स्थान पे। कौन से? मैग्नेटाइट सर्वाधिक के भंडार भंडार पाए जाते हैं दोस्तों। तो सेकंड जो स्थान पे हो जाएगा हमारा, सेकंड स्थान पे कौन सा हो जाएगा? आंध्र प्रदेश हो जाएगा। सेकंड स्थान पे कौन सा हो जाएगा हमारा? सेकंड स्थान पे कौन सा हो जाएगा? ये आंध्र प्रदेश। और थर्ड स्थान पे कौन सा हो जाएगा? राजस्थान हो जाएगा दोस्तों। किसके? मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार के रूप में दोस्तों। अगला क्वेश्चन, भारत में लौह अयस्क के प्रसिद्ध खान बेलाडीला की खान कहाँ स्थित है दोस्तों? ये क्वेश्चन आप तो पहले लगा लो, इंपॉर्टेंट दोस्तों। बेलाडीला की खान पूछी जाती है, बहुत बार एग्जाम पूछी जाती है। बेलाडीला की खान किससे संबंधित है? पहली बात तो ये क्वेश्चन बन जाता है आपके लिए। जो बेलाडीला खान है दोस्तों वो है आपकी लोहे अयस्क से संबंधित खान है दोस्तों, लगा लीजिएगा। कौन सी खान है? बेलाडीला की खान। और ये पूछी जाती है कहां पर है, तो आप लगा लीजिएगा छत्तीसगढ़ के अंदर है बेलाडीला की खान, लोहे अयस्क से संबंधित है छत्तीसगढ़ दोस्तों। वर्ष 2017 और 18 के अंदर दोस्तों में लोहे अयस्क के उत्पादन की दृष्टि से भारत में राजस्थान का स्थान था दोस्तों। तो भारत में राजस्थान का जो स्थान था ना वो सातवां स्थान था दोस्तों। छह राज्य हमसे ऊपर थे, तो हमारा जो स्थान था वो सातवां था 2017 और 18 के अनुसार मित्रों। वर्ष 2018 में लोहे के उत्पादन में भारत का स्थान पूछा जाता है आपसे।
भारत का स्थान पूछा जाएगा आपसे कब? 2018 में दोस्तों। चौथा स्थान था। कौन सा स्थान था? भारत का स्थान चौथा था दोस्तों। कौन सा स्थान था? 2018 में लोहे के उत्पादन में भारत का स्थान था दोस्तों चौथा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लो पहले तो आप ये दोस्तों, किसमें? लोहे के उत्पादन में। तो पहला स्थान किसका हो जाएगा? पहला स्थान हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया का हो जाएगा दोस्तों। किसका हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया का हो जाएगा। और बाद में किसका हो जाएगा? चीन का हो जाएगा। और बाद में किसका हो जाएगा? ब्राजील में हो जाएगा। और चौथा स्थान पे कौन सा हो जाएगा हमारा? भारत। लगा लीजिएगा ऑस्ट्रेलिया, चीन, ब्राजील और भारत, ये है हमारा क्रम दोस्तों। अड़तीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। 2018 में लोहे का सर्वाधिक उत्पादन हुआ था दोस्तों। 2018 में पूछा गया सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे हुआ था 2018 में, तो ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया के अंदर सर्वाधिक उत्पादन होता है 2018 के अनुसार दोस्तों। लगा लीजिएगा, क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। लोहे अयस्क के भंडारों की दृष्टि से भारत का स्थान पूछा गया अब की बार, तो भारत का जो स्थान है ना लोहे अयस्क के भंडारण की दृष्टि से दोस्तों, तो लोहे अयस्क के जो भंडारण की दृष्टि से है ना, तो वो स्थान हो जाएगा हमारा कौन सा? सातवां हो जाएगा। छह देश जो हमसे प्रथम है, हमसे पहले हैं, छह कितने देश हमसे पहले हैं? छह देश हमसे पहले हो जाएंगे। कौन कौन से हो जाएंगे वो भी नोट करना चाहो तो लिख सकते हो आप, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, रूस, चीन, यूक्रेन, कनाडा। फिर हमारा स्थान आता है सातवां स्थान पे हमारा नाम आएगा। ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, रूस, चीन, यूक्रेन और कनाडा। कनाडा के बाद में हमारा स्थान आता है सातवां स्थान दोस्तों। अगला क्वेश्चन, विश्व में लोहा अयस्क के सर्वाधिक भंडार कहाँ मिले हैं दोस्तों? लोहा अयस्क के जो सर्वाधिक भंडार पूछे गए हैं आपसे, तो लोहे अयस्क के जो सर्वाधिक भंडार है ना वो मिलते हैं कहाँ पर? वो मिलेंगे आपके ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों। कहाँ मिले हैं आपके? ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक लोहे के भंडार मिले हैं। ये अभी अभी बात ही करी थी हमने, है ना, भारत का स्थान सातवां है। तो लोहे अयस्क के भंडार मिले हैं सर्वाधिक कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। सेकंड नंबर पे हमारा हो जाएगा कौन सा? ब्राजील हो जाएगा। और थर्ड नंबर पे कौन सा हो जाएगा हमारा? रूस हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है मित्रों। नाथरा की पाल पूछा गया है कहाँ स्थित है? नाथरा की जो पाल है वो स्थित कहाँ पे है दोस्तों? नाथरा की पाल बता देता हूँ, क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है। नाथरा की पाल है उदयपुर में मित्रों। कहाँ पर है नाथरा की पाल? उदयपुर में दोस्तों। उदयपुर के गांव पड़ता है सराड़ा गांव मित्रों। कहाँ पड़ता है ये? सराड़ा गांव। ये लोहे अयस्क के भंडारण के लिए नाथरा की पाल इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या है, लोहे अयस्क के भंडारण मिले हैं, भंडार मिले हैं दोस्तों नाथरा की पाल के अंदर मित्रों। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक कर दें पहले तो, और फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ मित्रों। लोहे के मुख्य अयस्क हैं, लोहे के मुख्य अयस्क कौन कौन से हैं दोस्तों? तो लोहे के जो मुख्य अयस्क है मैग्नेटाइट भी आपने पढ़े होंगे स्कूल के अंदर। तो मैग्नेटाइट भी लोहे का और हेमेटाइट की लोहे का अयस्क है मित्रों। लिमोनाइट और साइडेराइट ये भी लोहे के अयस्क हैं, और जियोथाइट और लिमोनाइट ये भी है मित्रों। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा हमारा चार नंबर, उक्त सभी, ये सारे किसके हैं? लोहे के मुख्य अयस्क हैं मित्रों। लाजवर्त पत्थर कहाँ मिला है दोस्तों? जो लाजवर्त पत्थर है ना, ये मिला है कहाँ पर? ये मिला है आपके सिरोही के अंदर। कहाँ मिला आपके? सिरोही। और सिरोही में यदि पहली बात जिला पूछ लिया, सिरोही में स्थान पूछ लिया आप, तो चंद्रावती पड़ता है दोस्तों, चंद्रावती पड़ता है स्थान का नाम। लाजवर्त पत्थर वहां मिला था दोस्तों। लाइमस्टोन पाया जाता है, लाइमस्टोन कहाँ पाया जाता है इनमें से? तो दोस्तों लाइमस्टोन भैंसलाना क्षेत्र, कोटपुतली, जयपुर में, यहाँ भी दोस्तों लाइमस्टोन पाया जाता है। राहु का पाटग्राम सम जैसलमेर में पड़ता है, यहाँ भी लाइमस्टोन मिला है दोस्तों। रसूलपुरा निम्बाहेड़ा यहाँ भी है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर आंसर हमारा सही हो जाता है। बांसवाड़ा जिले के भूकिया जगपुरा क्षेत्र में किसके भंडार मिले हैं? ये क्वेश्चन पहले तो आप लगाओ इंपॉर्टेंट दोस्तों। बांसवाड़ा में पूछा गया आपके, तो ये बुकिया जो जगपुरा क्षेत्र है ना दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पहले तो इंपॉर्टेंट लगाओ। और ये स्वर्ण सोने के लिए ये क्षेत्र प्रसिद्ध है बुकिया जगपुरा दोस्तों, ये बांसवाड़ा में पड़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लो दोस्तों, ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में आएगा आपके। ये ये जो इसके भंडार खोजे गए थे, ये ऑस्ट्रेलिया कंपनी थी इंडोगोल ने खोजे थे दोस्तों, इंडोगोल कंपनी थी, इसने ये खोजे थे। कौन सी कौन सी देश की कंपनी थी? ऑस्ट्रेलिया की दोस्तों। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। केयर्न एनर्जी को एक खराब खरब घनपीठ गैस का भंडार कहाँ मिला दोस्तों? तो केयर्न एनर्जी है दोस्तों, इसके पूछे गए आपसे भंडार, गैस भंडार कहाँ मिले हैं? तो गुड्डा मल्लानी सांचौर बेसिन में इसके क्या मिले हैं? गैस भंडार मिले हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन इसका राइट हो जाता है। राज्य सरकार ने नवीनतम मार्बल व ग्रेनाइट की नीति कब घोषित की दोस्तों? तो ये घोषित की थी 8 जनवरी 2002 को घोषित करी थी। कब करी थी? 8 जनवरी 2002 को घोषित की थी मित्रों। राजस्थान में खनिज विकास हेतु विजन 2020 नामक दीर्घकालीन योजना कब जारी की थी दोस्तों? विजन 2020 से ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता है दोस्तों। तो विजन 2020 से क्वेश्चन आएगा, तो इसमें पूछा गया दीर्घकालीन योजना कब जारी करी गई थी? तो दोस्तों 15 अगस्त 1999 को ये योजना जारी करी गई थी दोस्तों। पेट्रोलियम ऊर्जा व खनन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा दोस्तों? पूछा गया पेट्रोलियम ऊर्जा व खनन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किए जा रहे हैं? तो कहाँ स्थापित किए जाएंगे? आपके जोधपुर में स्थापित किए जाएंगे। कहाँ किए जाएंगे? आपके जोधपुर में स्थापित किए जाएंगे। पचासवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है।
सीमेंट ग्रेड लाइमस्टोन मिला है दोस्तों। सीमेंट ग्रेड लाइमस्टोन कहाँ मिला है मित्रों? तो सतखंडा सिंधवाड़ा क्षेत्र चित्तौड़गढ़ में भी मिला है। मूरकासनी पाली के अंदर पड़ता है, यहाँ भी मिला है दोस्तों। हरिमा पितासर जायल नागौर के अंदर पड़ता है, यहाँ मिला है दोस्तों। तीनों स्थान में मिला है तो चौथा ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ये सारे ऑप्शन सही है मित्रों। क्या ये सारे ऑप्शन सही मिला है? यहाँ क्या मिला है, लाइमस्टोन मिला है मित्रों। खनिज मंत्रालय ने 10 फरवरी 10 फरवरी 2015 को 31 खनिजों को गौण खनिजों के रूप में अधिसूचित किया मित्रों। 31 खनिजों को मिला दिया गया। उसके बाद अधिसूचित गौण खनिजों की संख्या कितनी है मित्रों? तो 55 है दोस्तों। कितनी संख्या हो जाएगी हमारी? 55 है दोस्तों इसकी टोटल संख्या। बावनवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। राज्य की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई थी दोस्तों? ये क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे आपसे ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बावनवा ये राज्य की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की थी दोस्तों? तो राज्य की प्रथम जो खनिज नीति थी 1978 में घोषित करी गई थी दोस्तों। ये क्वेश्चन आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा दोस्तों। राज्य सरकार द्वारा खनिज विकास को ध्यान में रखते हुए 2015 में नई खनिज नीति कब घोषित करता है दोस्तों? तो राजस्थान क्या करता है, राज्य सरकार द्वारा खनिज विकास को ध्यान में रखते हुए 2015 में नई खनिज नीति कब घोषित की जाती है दोस्तों? तो नई जो खनिज नीति है 4 जून 2015 को घोषित की जाती है मित्रों। खान ब्लॉकों की ई नीलामी करने वाला देश का पहला राज्य दोस्तों कौन सा है? ई नीलामी करने वाला जो देश का पहला जो राज्य बन जाता है वो है राजस्थान दोस्तों। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको दिखाई देगा दोस्तों, पक्का दिखाई देगा। क्या ई नीलामी दोस्तों? तो पहला राज्य कौन सा हो जाएगा हमारा? राजस्थान हो जाता है मित्रों। तेल और कोयले के बदौलत देश की खनिज की आर्थिक राजधानी बनता जा रहा है दोस्तों। ये लगाओ क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट दोस्तों। देश की जो राजधानी आर्थिक राजधानी बनती जा रही है वो तेल और कोयले के क्षेत्र में, इसके भंडार मिले हैं, कहाँ मिले हैं? बाड़मेर में दोस्तों। तो बाड़मेर क्या बनता जा रहा है? देश की आर्थिक राजधानी बनता जा रहा है। भारतीय भू सर्वेक्षण विभाग द्वारा रेयर अर्थ का रेयर अर्थ का विशाल भंडार कहाँ मिला है मित्रों? तो वो जो विशाल भंडार मिले हैं ना वो बाड़मेर में मिले हैं दोस्तों। कहाँ मिले हैं? बाड़मेर में मिले हैं। बाड़मेर में आपसे यदि और गांव का पूछ ले तो देवड़ा ग्राम की पहाड़ियां पड़ती है। कौन से ग्राम की पहाड़ियां पड़ती है? देवड़ा ग्राम की पहाड़ियां वहां मिले थे दोस्तों। भीलवाड़ा के हमीरगढ़ क्षेत्र की पहाड़ियों में किस खनिज का भंडार मिला है दोस्तों? तो भीलवाड़ा का जो क्षेत्र पड़ता है कौन सा? हमीरगढ़ दोस्तों। तो वहां मिला किसका? लोहे के भंडार मिले मित्रों। कहाँ पे? भीलवाड़ा में। नई मार्बल नीति मित्रों, नई मार्बल आयात नीति प्रभावी कब की गई थी दोस्तों? तो प्रभावी पूछा गया इसके अंदर, तो प्रभावी कब की गई थी दोस्तों? 1 अक्टूबर 2016 को प्रभावी होती है दोस्तों। कब होती है? 1 अक्टूबर 2016 को। ये प्रभावी पूछा गया। ये जो नई मार्बल आयात नीति है ये बनी कब थी दोस्तों? इसकी स्थापना कब होती है? जो इसकी स्थापना होती है ना 17 सितंबर।
2016 को इसकी स्थापना होती है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, 17 सितंबर 2016 लगा लीजिएगा। राजस्थान का सबसे बड़ा लिग्नाइट आधारित कन्वेयर बेल्ट कहाँ स्थित है दोस्तों? तो लिग्नाइट आधारित कन्वेयर बेल्ट पूछा गया आपसे, तो वो भी कहाँ पर आपका हो जाएगा, वो भी हो जाएगा आपका कहाँ पर, बाड़मेर में हो जाएगा मित्रों। क्वेश्चन सारे बाड़मेर में से सारे क्वेश्चन ले लिए मैंने, तो थोड़ा सा बाड़मेर भी खनिज के मामले में क्वेश्चन पढ़ सकता है यहाँ से। देश का सबसे बड़ा strategic reserve crude oil centre कहाँ स्थापित किया जाएगा दोस्तों? तो देश का पूछा गया सबसे बड़ा strategic reserve crude oil centre, तो वो हो जाएगा हमारे राजस्थान में। कहाँ पे किया गया दोस्तों? हमारे राजस्थान में। कहाँ? बीकानेर के अंदर मित्रों। कहाँ किया गया? बीकानेर के अंदर। अगला क्वेश्चन, खानों के आवंटन हेतु नीलामी की प्रक्रिया अपनाने का फैसला लिया गया मित्रों। तो जो नीलामी की जो प्रक्रिया अपनाने का जो फैसला लिया गया था दोस्तों, कब लिया गया गया? 20 फरवरी 2017 को लिया गया दोस्तों। ये फैसला कब लिया जाता है? 20 फरवरी 2017 को लिया जाता है मित्रों। जोधपुर के आगोलाई व बीनावास में किस खनिज के भंडार मिले दोस्तों? जो, जो जोधपुर का जो क्षेत्र पड़ता है आगोलाई और बीनावास दोस्तों, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट लगाओ पहले तो आप। जो जोधपुर का क्षेत्र पड़ता है आगोलाई व बीनावास, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। और आगोलाई बीनावास में किस खनिज का भंडारण मिला है, तो आप लगा लीजिएगा यूरेनियम के भंडारण मिले हैं। कौन से? जोधपुर के आगोलाई व और बीनावास के अंदर दोस्तों। ये क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट बन जाएगा। आगोलाई व बीनावास में यूरेनियम के भंडार मिले हैं, ये स्थल किस किस जिले में है? तो ये स्थल हमने बात ही कर ली है, किस जिले में है ये? तो जोधपुर में है ये आगोलाई और बीनावास मित्रों। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है। यहाँ क्या मिला है? यहाँ यूरेनियम के भंडार मिले हैं मित्रों। राज्य का अब तक राज्य का अब तक का सबसे बड़ा बाल क्ले खनिज भंडार कहाँ प्राप्त होता है दोस्तों? तो बाल क्ले खनिज भंडार जो राजस्थान पूछा जाए तो आप लगा लेना राजगढ़ लगा लेना दोस्तों। ये राजगढ़ एक तो आप चूरू में पड़ता है दोस्तों, हो सकता है ऑप्शन में आपको राजगढ़ चूरू भी दिया होता और राजगढ़ अलवर भी दिया हो, तो ये ऑप्शन ऐसा मिल जाए तो राजगढ़ अलवर वाला जो है ना ऑप्शन वो आप सही कर दीजिएगा दोस्तों, है ना। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का पहला शहर जहां घरेलू गैस की सप्लाई पाइपलाइन के माध्यम से की जा रही है दोस्तों। तो राजस्थान का पहला शहर पूछा गया है जो घरेलू जो गैस यूज होती है हमारे घर के अंदर, जो घरेलू गैस यूज हो रही है तो वो पाइपलाइन के माध्यम से की जा रही है, तो वो कौन सा हो जाएगा हमारा कोटा के अंदर ये राज्य भारत का पहला शहर बन जाएगा, सॉरी राजस्थान का पहला शहर बन जाएगा आपका, जिसकी सप्लाई किससे हो रही है, पाइपलाइन के द्वारा हो रही है। अगला question, dedicated refinery skill centre खोला जाएगा। डेडिकेटेड जो रिफाइनरी स्किल सेंटर कहाँ खोला जाएगा मित्रों? तो ये जो स्किल सेंटर खोला जाएगा ये आपको खोला जाएगा जोधपुर में। कहाँ कहाँ खोला जाएगा? ये आपका खोला जाएगा जोधपुर मित्रों। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है मित्रों।
पीएनजीआरबी के दसवें दौर के राउंड में अजमेर, पाली व राजसमंद में पाइपलाइन के जरिए घरेलू गैस पहुंचाने के लिए किस कंपनी का नाम तय किया गया दोस्तों? तो ये क्वेश्चन भी अब पहले तो आप इंपॉर्टेंट लगाओ। तो कंपनी जो एग्जाम में जितनी कंपनियां हैं वो थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। Adani gas limited, Torrent gas private limited, Gujarat gas limited, तो ये सारी इस इसका नाम तय नहीं किया गया, इसका भी नहीं किया गया, इंद्रप्रस्थ कंपनी का। ये क्वेश्चन, ये जो ऑप्शन हमारा इंद्रप्रस्थ कंपनी, ये आंसर हमारा सही हो जाएगा मित्रों। बॉम्बे हाई के बाद देश का दूसरा अग्रणी तेल उत्पादक क्षेत्र है दोस्तों। पहला तो कौन सा हो जाएगा? बॉम्बे हाई हो जाएगा। इसके बाद देश का दूसरा अग्रणी जो तेल उत्पादक क्षेत्र है हमारा वो हो जाएगा हमारा कौन सा? राजस्थान हो जाएगा। पहला बॉम्बे हो जाएगा मित्रों। फिरोजपुर खालसा ग्राम दोस्तों, कौन सा? फिरोजपुर खालसा ग्राम पूछा गया आपसे। राजगढ़ अलवर में किस खनिज का राज्य का सबसे भंडार प्राप्त हुआ दोस्तों? तो सबसे ज्यादा जो भंडार प्राप्त हुआ कौन सा? बाल क्ले का भंडार प्राप्त हुआ है दोस्तों। कहाँ? फिरोजपुर खालसा गांव राजगढ़ अलवर में इस खनिज का, बाल क्ले खनिज का दोस्तों। इसका एक किलोमीटर के दायरे में ये मिला है, तो एक किलोमीटर पचास लाख मैट्रिक टन का भंडारण मिला दोस्तों। कितना मिला है? पचास लाख मैट्रिक टन का एक किलोमीटर दायरे के अंदर फैला हुआ है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये भी। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जियो हेरिटेज साइट घोषित किया दोस्तों। तो जीरो हेरिटेज साइट किसे घोषित किया है? तो वो हो जाएगा आपका रामगढ़ दोस्तों। रामगढ़ बारह को क्या किया गया है? जियो हेरिटेज साइट घोषित किया है दोस्तों। तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। तो ये आप पहले तो ये बताइएगा, जीरो हेरिटेज साइट घोषित किया रामगढ़ बारह को, तो ये किसके लिए किया है? तो ये किया गया है यूरेनियम के भंडारण के लिए किया है दोस्तों। यहाँ के यूरेनियम में यूरेनियम के भंडारण मिले हैं, इसलिए इसको जियो हेरिटेज साइट घोषित कर दिया मित्रों। इकहत्तरवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। राजस्थान में तेल रिफाइनरी कहाँ स्थापित की जा रही है मित्रों? राजस्थान में जो तेल रिफाइनरी है ना, वो राजस्थान के बाड़मेर के जैसे क्षेत्र पड़ता है, तो बाड़मेर में भी आपका पंचभद्रा हो जाएगा दोस्तों। पंचभद्रा लगा लीजिएगा। ये सारे जो ये दे रखे हैं ऑप्शन, ये सारे ऑप्शन कहीं ना कहीं अपने तेल से संबंधित है, लेकिन ये पूछा कि राजस्थान में तेल रिफाइनरी कहाँ स्थापित की जा रही है, तो तेल रिफाइनरी पंचभद्रा में स्थापित की जा रही है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मित्रों ये भी। पंचभद्रा रिफाइनरी देश की कौन सी रिफाइनरी होगी दोस्तों? ये जो पंचभद्रा में रिफाइनरी स्थापित की जा रही है, ये पूछा गया देश की कौन सी हो जाएगी, देश का जो देश में इसका नंबर कौन सा हो जाएगा? देश में इसका नंबर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्सवां नंबर इसका हो जाता है मित्रों। खनन प्रभावित क्षेत्र एवं खनन से प्रभावित लोगों के कल्याण व विकास हेतु खान धारकों को रॉयल्टी के अनुपात में अंशदान जमा करवाने हेतु खनिज फाउंडेशन ट्रस्ट नियम 2016 बनाया गया है मित्रों। तो ये कब बनाया गया है? ये ये बनाया गया आपका 31 मई 2016 को दोस्तों। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण ट्रस्ट की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण की स्थापना कर, कब की गई थी? 14 अगस्त 2015 को मित्रों। अगला क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड रिफाइनरी वेलकाम्बी कहाँ स्थित है दोस्तों? ये जो दुनिया की सबसे बड़ी क्या है गोल्ड रिफाइनरी है वे काम्बी दोस्तों। वेलकाम्बी ये स्थापित कहाँ गई है? ये स्विट्जरलैंड में की गई है दोस्तों। सी नंबर ऑप्शन का इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन के ऊपर, राजस्थान में पोटास के भंडार कहाँ मिले हैं? राजस्थान में जो पोटास के भंडार मिले हैं ना, वो कहाँ मिले हैं आपके? राजस्थान में पोटास के भंडार मिले हैं, ये सब जगह मिले इसके। कहाँ मिले हैं? ये गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, नागौर और सब जगह। इसका ऑप्शन हो जाएगा, ये ऑप्शन हो जाएगा सही। आज का ये क्वेश्चन है, नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? ये ऑप्शन है आपके सामने, इसका जो आंसर देना है वो आप कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन कैसे लगे मित्रों, आप इसका भी कमेंट बॉक्स में जवाब दे सकते हैं मित्रों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर कर दें मित्रों। Thank you so much, bye bye.